हेलो दोस्तो दिसे सुन्दरसिक मेरा अगिन हाउट्टु हिंदी के यूट्टु चैनल में आप सभी का स्वागत है आज का वीडियो रिक्वेस्ट वीडियो है हमारे एक यूट्वीब सब्सक्राबर ने पुछा है कि आधार कार्ट जो है वो खो गया है या फिर उसकी करें तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आपका आधार कार्ट खो चुका है या फिर आपका आधार कार्ट का जो एंडॉल्मेंट स्लीप होती है वो आपकी खो चुकी है तो आप अपना आधार कार्ट का नंबर कैसे बता कर सकते हैं या फिर आ आप अपना enrollment number कैसे पता कर सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अपना अधार card number और enrollment number कैसे पता करते हैं तो फिर आप इस वीडियो को लास्त तक का देखते रही है उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने हमारा how to लिएुटिब चैनल अभी तक अगना और लिभास पर लाते हैं तो और आप सब्सक्राइब कर मैय करते हैं क्लिक करते हैं और यहां और आपको सब्सक्राइब करना qi के इसको देख सकते हैं resident.uidai.net.in आपने क्या करना है इस website को खोलना है तो जैसी इस website को आप खोल लेते हैं उसके आद आप नीचे को scroll करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके पास एक option होता है find uid और eid तो आपने क्या करना है इसमें click करना है तो यहाँ पर देखिए आपके नंबर के लिए भी same details फिल करनी है तो मैं यहाँ पर आधार काड नंबर जानना चाहता हूं अपना और यहाँ पर देखिए उसके आद आपने क्या करना है अपना full name जो भी आपने वहाँ पर registration करते समय आपने दिया होगा वह और यहाँ पर आपके पास email है तो आप अपना email आपने यहाँ आपने आपने पर registration करते समय उनको दिया होगा वह यहाँ पिर आपने जो अपना mobile नंबर रिजिटर कर वा रखा है और अगर आपने अपना बोबाइल नमबर डाल रहे हैं यहां पर तो आप अपने पास अपना मोबाइल नमबर रख लिजिए कि उसमा ओटीपी आएगा उसके आद आपको अपना आधार कार्ड नमबर जो है वो मिल पाएगा यहां पर मैं अपना फुल नेम डाल देता हूं जैसे मैं यहां पर मेरा है ठीक है फुल नेम डाल दिया उसके आद यहां पर इमेल एडर्ज डाल दीजिए या फिर अपना मोबाइल नमबर डाल दीजिए जो भी आप डालना चाहें वो यहां पर आप डाल सकते हैं तो जैसे मैं यहां पर डाल देता हूं अपना मोबाइल नमबर डाल देता हूँ ठीक है मोबाइल नमबर यहाँ पर डाल दिया उसके आद यहाँ पर आपने क्या करना अपना कापचा कोट जो है इसको फिल करना है यहाँ पर कापचा कोट डाल दीजिए काप्च अकॉट भी डाल दिया उसके आद आपने क्या करना है GET OTP में क्लिक करना है। जैसे GET OTP में क्लिक करींगे आपके मूभाल पर एक OTP आजागा one time password आपने उसको फिर क्या करना है यहां पर ENTER OTP में क्लिक करके यहां पर उसको fill करना है। अब जो OTP आया है, उसको मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, एंटर कर देता हूँ OTP एंटर कर दिया, उसके अधर आपने क्या करना है, यहाँ पर verify OTP में क्लिक करना है जैसी verify OTP में क्लिक करेंगे, उसके अधर यहाँ पर देखिए, congratulations, आधर कार्ड नंबर, मतलब UID has been sent to your mobile जो भी आपका mobile नंबर आपने रिश्टर कर दो रखा, उसमां आपका आधर कार्ड नंबर जो है वो आचुगा होगा अब आप क्या कर सकते हैं, इसके next वीडियो में आपको बताऊंगा, कि अगर आपने अपना आधर कार्ड जो है उसको डाउनलोड करना है, तो वो आप कैसे कर सकते हैं, ठीक है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो यहाँ पर लाइक बटन में क्लिक करके इसको जुरू लाइक करिए, और कमेंट बॉक्स में नीचे मुझे लिखके बढ़ रहिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और कम्पिटर, इंटरनेट, मोबाईल और जी से संबंदी टिप्स, और टिक्स, और टूटरियल्स हिंदी में और बिल्कुल फ्री में सिखने के लिए आप हमारा हाउटो हिंदी यूटीब चैनल अभी तुलन सब्सक्राइब कर लिजिए, थैंकिए पर वाचिंग, बाइन टेक क्यार, देखतर ये, सिखतर ये, हाउ